सुप्रभात, नमस्कार भाइयों। ये वीडियो Rathi गाय की पूरी जानकारी देने के लिए बनाया गया है। Rathi गाय कहाँ मिलेगी, कैसी होती है, डेयरी व्यवसाय के लिए अच्छी है या कैसी है, उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। इस वीडियो में जो क्लिप और जो देख रहे हैं वो मेरे पिछले Rathi क्षेत्र में पूरा मैं जो घूमा था उसके सारे वीडियो क्लिप है। बहुत सुंदर वीडियो क्लिप है, आप साथ साथ देखिएगा और मेरी जानकारी जहाँ तक मुझे हासिल हुई मैं सारी आप तक शेयर करने की कोशिश करूँगा इस वीडियो के माध्यम से। Rathi breed के बारे में अभी ज़्यादा प्रसार प्रसार हुआ नहीं है जितना gir और tharparkar और sahiwal का प्रसार हुआ है। और अधिकतर लोग तो Rathi को sahiwal के साथ ही जोड़ के देखते हैं। Rathi नस्ल Bikaner के आसपास के पूरे क्षेत्र में पाई जाती है। ये नस्ल का जो मूल स्थल है वो लूणकरणसर का जो बेल्ट है, जो Bikaner से लगभग अस्सी नब्बे किलोमीटर Ganganagar की तरफ है, वो है। इसका डोमिनेंट एरिया है Bikaner, Ganganagar और जैसलमेर का कुछ क्षेत्र, और पूरा बॉर्डर की तरफ का वो एरिया जहाँ रेगिस्तान है, जहाँ 200 एम एम से भी कम बारिश होती है, वो वाला क्षेत्र सारा Rathi नस्ल का क्षेत्र है। तो ये नस्ल कम खा के भी ज़्यादा दूध देने की क्षमता रखती है। Rajasthan के जैसलमेर, Bikaner और बाड़मेर ये सबसे अधिक भौगोलिक परिस्थितियाँ खराब इन्हीं क्षेत्रों में है। यहाँ पे किसान सुसाइड नहीं करता है, उसका कारण सिर्फ tharparkar, Rathi और सांचोरी नस्ल की गाय ही है। इन नस्लों के कारण ही आज किसान यहाँ पे सर्वाइव कर पा रहा है। दोस्तों, इस breed के बारे में मैंने क्षेत्र के बारे में आपको बता दिया है। जो मेन डोमिनेंट एरिया थे वो तो है लूणकरणसर, उसके बाद में दूसरा एरिया है पुंगल सत्तासर ऊपर का बेल्ट जो पाकिस्तान की तरफ आता है वो वाला एरिया, और उसके बाद में तीसरा एरिया है इसका महाजन, और उसके चौथा एरिया Ganganagar और हनुमानगढ़ का बेल्ट। महाजन क्षेत्र में Rath समुदाय ने बहुत अच्छी breeding की है। Rath, Rath समुदाय के नाम से ही Rathi गाय का नाम पड़ा है। अब Rath के बारे में जो पूर्वजों में कहा जाता है, पहले ये राजपूत हुआ करते थे, इनमें से कुछ फिर मुस्लिम्स हो गए, इस तरह की सारी बातें पुराने चीज़ों में लिखी हुई है। तो Rath जाति जो घुमंतु जाति है उसके नाम से ही इस breed का नाम हुआ है। उस breed को कई वर्षों में तैयार हुई है। ये breed Sahiwal, रेड sindhi, tharparkar और धनानी जो breed थी उन सब का मिक्स है। और सबसे ज़्यादा ब्लड जो इस breed के अंदर है वो है Rathi, Rath sahiwal का। ये जो क्षेत्र देख रहे हैं, यहाँ गाय सुबह किसानों के घर से चरने को निकल जाती है। ये पूरा गोचर क्षेत्र है। दोस्तों, जिस तरह से गोचर समाप्त हो रहा है, गोचर की क्या महत्वता है वो आप इस वीडियो में यहाँ देख के समझ सकते हैं। जब गाय हमारे घरों में या खेतों में घुसती है तब उनसे हम मार के भगाते हैं, पर हम ये नहीं समझते कि हमने उनके क्षेत्रों पे कब्जा कर लिया, जिसके कारण अब खाने को तो सबको चाहिएगा। तो gomata को तारों से कटना पड़ता है, कई हादसे होते हैं, कई विद्रोह होते हैं, सब चीज़ें होती है, वो बड़े डिस्कशन की विषय है। तो राजपूत मुस्लिम राठ समुदाय इनके द्वारा ये Rathi नस्ल बनी है। कम खाना खा के भी ज़्यादा दूध देती है। डेयरी के लिए क्यों अच्छी है, तो विशेष बात इसकी ये है। और दूसरा 200 सौ mm मैंने आपको बताया कम रेनफॉल है यहाँ पे, आप देख सकते हैं पूरा ड्राई एरिया है। और यहाँ पे 200 सौ mm रेनफॉल के अंदर बहुत कम कुछ खाने को चारा है, उसमें भी ये सर्वाइव कर, कर, करती है। ये नस्ल कई कलर पैटर्न में है, जितने आपके gir में पैटर्न दिखते हैं उतने ही पैटर्न इसमें है। और आने वाला भविष्य इस breed का ही है, दूध की अच्छी क्षमता है। इस breed की जो एक कमी कही जाती है वो प्रोलैप्स डाउन होना है। प्रोलैप्स डाउन होने की कमी उसको सही से मिनरल्स नहीं मिलने के कारण जो डॉक्टर बताते हैं वो है कारण। तो आप उनको सही से फीडिंग करते हो तो ये समस्या नहीं होती है, पर दूध में अच्छी क्षमता है इस नस्ल की और लंबे समय तक दूध भी देती है। और फैट परसेंटेज भी इसका अच्छा होता है, दूध की क्वालिटी भी इसकी अच्छी होती है। पर कई जगहों पे क्रॉस breed भी हुई है, पर थोड़ा ध्यान रखें तो क्रॉस breed को टाल के अगर अच्छी गाय मिलती है। ये हिफर्स है आप देख रहे हैं जो Rathi की, ये हिफर्स बहुत सुंदर फर्स्ट लैक्टेशन की थी। ऐसी बहुत सारी चीज़ें मैंने इस टूर के अंदर देखी जो आपको यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। दोनों कलर पैटर्न दिख रहा है आपको, वाइट वाला भी दिख रहा है और वो भी रेड भी दिख रहा है, वाइट स्पॉटेड भी है, वाइट में ब्लैक में भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। Rathi गाय की खासियत ये है कि हमारे पूर्व राज्यपाल थे कल्याण सिंह जी, उन्होंने स्पेशली इस गाय को अपने राज्यपाल भवन के लिए मंगाया था और इस गाय को दूध के लिए उन्होंने राज्यपाल भवन में रखा था। इस क्षेत्र के अंदर किसान चालीस पचास सौ गाय एक साथ रखते हैं और इन गायों को चराने, milking गाय तो घर पे रहती है, बाकी गाय चरने के लिए ये बाहर खेतों में भेज देते हैं और चरते चरते दूर तक जाती है, लगभग चार सौ पाँच सौ किलोमीटर तक पंजाब तक ये चराने के लिए ले जाते हैं। इस तरह से कुछ क्षेत्रों फजिलका वगैरह जो बेल्ट देखते हैं तो वहाँ पे यही लूणकरणसर और महाजन के आसपास के जो गांव थे वही लोग चराते चराते वहाँ ले गए और वहीं पे बस गए, क्योंकि वहाँ चारे की सुविधा थी। अब लोगों के मन में जो आता है कि डेयरी हम शुरू तो कर देंगे, दोस्तों डेयरी शुरू करने से पहले आप चारे की व्यवस्था सारी पूरी करें। डेयरी व्यवसाय के बारे में जो एक भ्रांतियाँ फैलाई जाती है कि फ़ायदेमंद नहीं है, तो डेयरी का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो कहते हैं वो नंबर वन है। आपको अपने चारे का उत्पादन खुद करना है, मेहनत करनी है, वो मेहनत तो आपको हर व्यवसाय में करनी ही पड़ेगी। अगर मेहनत नहीं करोगे तो आप फ़ायदा नहीं उठा सकते। ये बात मेरी ध्यान रख के सुनिएगा, तभी आप काम करिएगा। दूसरी बात, जो गाय लेना चाहते हैं, गाय खरीदते हैं Rathi की, तो उनको ये सारे क्षेत्र है, यहाँ से वो गाय ले सकते हैं। पर गाय लेने से पहले आपको सही आदमी का, सही चीज़ों का चयन करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप फिर ब्लेम और दूसरी चीज़ें करेंगे। पर गाय ले जाने के बाद में भी अगर आप फीडिंग नहीं करते और फिर देने वाले पे भी ब्लेम करते, दोनों चीज़ें गलत है। तो इसमें आपको अच्छे लोग, लूणकरणसर के आसपास का बेल्ट है, इन सारे जगहों पर अच्छे लोग हैं, उनमें से आप चयनित करिए और लोगों के साथ रहोगे तो आप समझ में आ जाएगा कि आदमी का क्या विचार है और क्या चाहता है।
और जो भी आप उनको खुल के कहिए कि भाई मुझे ये चीज़ चाहिए और ऐसी चीज़, जैसे हम लेने गए थे तो हमने भी खुल के कहा था कि हमें गाय चाहिए, आप दिलाओ, आपको जो भी चाहिए वो हम देंगे। तो इस तरह से आप ये गायों को वहाँ पे इन क्षेत्रों से ले सकते हैं। ये आप देख रहे हैं जो गाँव से दूर अपने चराने के लिए जो जगह थी वहाँ ले गए, तो वहाँ पे ये इकट्ठा करके एक जगह शाम के समय आ जाती है। जो बाड़ा छोटा सा आप देख रहे हैं, जैसे जहाँ कांटे वाली बाड़े बने हुए हैं, इनके अंदर गाय रुकते हैं और जब सुबह होती है तो वापस चराने के लिए निकल जाते हैं। ये सारी इसमें आपको मैं बता रहा हूँ जो वीडियो के अंदर। तो ये सारे क्षेत्र में घूमा था, तो बड़ी इंटीरियर क्षेत्र है बहुत, Bikaner से भी लगभग तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर अंदर तक जो बहुत कम लोग जाते हैं जहाँ तक वहाँ वाले क्षेत्र है, बहुत अच्छे लोग हैं यहाँ के। दोस्तों जो देसी गोवंश की डेयरी और इन चीज़ों पे मैं आपको बता ही चुका हूँ। ये वीडियो आप स्पेशली जो दिखा रहा हूँ आप देखना, एक मुस्लिम सरपंच है वहाँ पे, उन्होंने जो संवर्धन किया बहुत सुंदर। इनकी गाय पहले लैक्टेशन में अठारह लीटर तक दूध देती है, सोलह अठारह चौदह लीटर तक, और चौबीस पच्चीस लीटर तक इनकी गायों का दूध है। अच्छे नंदी भी है इनके पास, नागौरी नंदी भी है, और बहुत सुंदर इन्होंने कार्य किया है। जो ये भी Bikaner से लगभग दो सौ ढाई सौ किलोमीटर आगे पुंगल से आगे गांव है वहाँ पे। अब काफ़ी समय हो गया, आप पूछेंगे गांव का नाम और व्यक्ति का नाम मेरे दिमाग से निकल गया, पर अच्छे व्यक्ति थे। दोस्तों gomata के प्रति करुणा का भाव के साथ साथ उसको माँ समझ के हम रखेंगे तभी हमें गोरक्षा और जो गांव बचाओ, गाय बचाओ, देश बचाओ, गाय बचेगी तो गांव बचेगा, गांव बचेगी तो देश बचेगा। इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के काम करेंगे तभी गाय का संरक्षण संवर्धन हो सकता है। दूसरी बात दोस्तों, इन चीज़ों का जो मेरे नॉलेज की चीज़ें वो मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। दूसरी बात, गोबर कैसे फैक्ट्रियों का, गोमूत्र कैसे फैक्ट्रियों का और उद्योगों का रॉ मटेरियल बने, इन चीज़ों को आप ध्यान दें। दूसरा, गौशालाएँ और डेयरी कैसे एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट बने और इंपोर्ट सब्सटीट्यूट यूनिट बने। जिस तरह के हालात है, इन हालात में जैसे हम अभी जो भुगत रहे हैं सांस की तकलीफ और बाकी सारी चीज़ों के corona, दोस्तों अच्छे खान पान, अच्छी चीज़ें खाते हैं रहते हैं तो सबसे अच्छा मैं मानता हूँ कि गाय का दूध का सेवन और उन चीज़ों से आपकी क्षमताएं बढ़ती है, आपका रोग प्रतिरोधक क्षमताएं बढ़ती है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान में रखें। और दूसरी बात दोस्तों, खाद के बिना खेती संभव नहीं है और देशी खाद के बिना आने वाला समय इसी का है। जिस तरह से अभी लोग परेशान हैं, टेंशन में, आपकी सारी सुख सुविधा, आपके मॉल और सारी चीज़ें बंद है, अच्छी गाड़ी ये सब सब पड़ी है। तो दोस्तों जीवन की जीने के लिए शांति चाहिए, खुशी चाहिए। ये जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं ये लूणकरणसर के किसान है नारायण जी, उनका है। उनके उन्होंने पुराने संवर्धन के पिताजी सरपंच थे वहाँ पे गांव में।
पुराना संवर्धन का कार्य इनका किया हुआ है और जो यूनिवर्सिटी Bikaner देख रहे हैं वहाँ पे काफ़ी गाय इन्होंने पहले दी हुई है इनके यहीं से, क्योंकि जो संवर्धन केंद्र आप जितने भी देखते हैं वहाँ भी गाय किसान के यहीं से आती है और धीरे धीरे संवर्धन करके आप उनसे अच्छी नस्ल और अच्छी breed तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, Rathi गाय वास्तव में बहुत अच्छी गाय है और मैं आपको कहना चाहूँगा कि भी इस गाय का आपको संरक्षण संवर्धन करना चाहिए, वो आपको फ़ायदा ही देगी। भारत को आर्थिक और सामाजिक समृद्धि इसी गाय के साथ संभव है। गाय मर रही है, तड़प रही है, उसको बचाना है तो फ़ायदे breeding और इन सब चीज़ों से ही आप कर सकते हैं। दोस्तों, एक खुशी की बात आपको बताना चाहूँगा, एक जापान कंपनी का प्रोजेक्ट अभी हम कंप्लीट कर रहे हैं और हो गया लगभग, और जल्दी उसकी वीडियोज़ आपको कंटिन्यू शेयर करूँगा, रोज़ की अपडेट वगैरह आपको बहुत पसंद आएगा। कैसे farm शुरू करे से लेकर कैसे उसको फ़ायदे में लाते हैं, वो सारी जानकारी मैं उस वीडियो में दूंगा। आपका समर्थन और सहयोग ऐसे ही मिले। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Dairy Agri Consultant, मेरा नाम भारत है और आपका साथ सहयोग ऐसे ही मिला तो मैं हमेशा मेहनत करता रहूँगा और आप तक ये वीडियो पहुँचाता रहूँगा। जो भी भाई लास्ट तक देख रहे हैं उसको फॉरवर्ड ज़रूर करें। आपका साथ सहयोग ऐसे ही चाहिए। वो जय gomata, जय गोपाल। आप जैसे साथी हो उनके कारण ही हिम्मत बढ़ी है। मैंने तो एक शौक़ से एक वीडियो बनाने शुरू किए थे और उन वीडियोस को ऐसे ही अपलोड किया था, पर जैसा समर्थन आप लोगों से, भाइयों से मिला है, मैं वास्तव में अभिभूत हूँ कि आप जैसे साथी मुझे मिले हैं। दोस्तों, Rathi नस्ल वास्तव में बहुत अच्छी नस्ल है, आप इस पर काम कर सकते हो। आने वाला समय मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ इसी नस्ल का है और सबसे अच्छी नस्ल है। दूध की क्षमता अच्छी है, दूध अच्छा देती है, लंबे समय तक देती है, कम खा के भी देती है। आपको चारे का उत्पादन खुद करो, अगर लेबर नहीं है, जैसे अभी समस्या है लेबर की चल रही है, तो आपको खुद को पूरा कैसे डेयरी संभालना है वो सारी चीज़ें करनी है। इन सब चीज़ों से आप इसका संवर्धन कर सकते हैं। दोस्तों, जय gomata, जय गोपाल। आपका सहयोग समर्थन ऐसे ही रखना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, वीडियो को आगे से आगे शेयर करना और पूरा मैं सारी बातें बहुत देख के, सोच समझ के, लिख के और पढ़ के आपको बताता हूँ, तो आप उनको आगे से आगे भेजें, फ़ायदा मिले सबको। जय gomata.